लोकसभा चुनाव से पहले CAA देश में लागू हो गया। सत्ता में आने के बाद से ही सरकार के चुनावी एजेंडे में CAA शामिल था। हालांकि अब गृह मंत्रालय की ओर से इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। CAA को लेकर कुछ भ्रांतियां भी हैं। कुछ लोगों का कहना है कि इससे किसी की नागरिकता भी छिन जाएगी, जबकि कुछ लोगों की नागरिकता पर भी खतरा होने की बात कही गई। हालांकि ऐसा नहीं है। तो चलिए CAA को लागू करने का असली मकसद क्या है, इसके बारे में आपको बता दें। मिली जानकारी के मुताबिक CAA के तहत अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से 31 दिसंबर 2014 से पहले आए अल्पसंख्यकों को पात्र माना गया है। इसमें हिंदू, जैन, सिख, ईसाई, बौद्ध और पारसी शामिल हैं। केंद्र सरकार के अनुसार CAA को लागू होने से अन्य देशों से प्रताड़ित होकर भारत आए अल्पसंख्यकों का देश में पुनर्वास आसान होगा। उनकी नागरिकता संबंधी कानूनी बाधाएं भी दूर होंगी। पीड़ित शरणार्थी सम्मानजनक जीवन जी सकेंगे। इतना ही नहीं, उनके सामाजिक सांस्कृतिक पहचान की भी रक्षा होगी। इस कानून में उन्हें आर्थिक, व्यावसायिक और संपत्ति खरीदने जैसे अधिकार भी मिलने लगेंगे। वहीं CAA को लेकर काफ़ी दिनों से कुछ भ्रांतियां भी फैलाई गई, जिसको लेकर भी केंद्र सरकार ने क्लियर किया है कि यह भारतीय नागरिकता देने का कानून है, इससे किसी की भी नागरिकता को खतरा नहीं होगा, चाहे किसी भी धर्म का नागरिक क्यों न हो, इससे किसी की भी नागरिकता नहीं जाएगी। यह कानून उन लोगों के लिए बनाया गया है जिन्हें लंबे समय तक पड़ोसी मुल्कों में उत्पीड़न का सामना करना पड़ा, जिनके पास दुनिया भर में भारत के अलावा कोई जगह नहीं है। सरकार ने बताया कि भारत के संविधान में मानवतावादी दृष्टिकोण को रखा गया है। इस कानून के तहत उन लोगों को अवैध प्रवासी माना गया है जो भारत के नियमों के अनुसार वैध दस्तावेज के साथ नहीं आए हैं। इन यात्रा दस्तावेजों में पासपोर्ट और वीजा शामिल है, या फिर वैध दस्तावेजों के साथ कोई प्रवासी यहाँ तक अवधि से ज़्यादा समय तक रह रहा है तो उसके खिलाफ ये कानून काम करेगा। अवैध प्रवासियों के खिलाफ कई देशों में कानून है, ऐसे प्रवासियों को निर्वासित या कैद किया जा सकेगा। हालांकि केंद्र सरकार की ओर से 2015 और 16 में नोटिफिकेशन जारी किए गए थे, जिसके तहत अवैध प्रवासियों के कुछ समूहों को इसमें छूट दी गई थी। देश में लागू हुए CAA को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें inkhabar.